टेलर वर्ड यानि के दर्जी की तरह काम करने वाला प्रिंदा कुदरत ने इसे ऐसी स्राहियत दी है जो शायद किसी और प्रिंदे को दी होगी ये प्रिंदा अपना गोंसला बनाने के लिए सबसे पहले दो पत्तों को ऐसे सलाई करता है जैसे कोई माहिर कारिगर दर्जी किसी सूट की सलाई करता है और इसको इसी खूबी की बिना पर टेलर वर्ड या दर्जी प्रिंदा कहा जाता है सल्विदाई उथमस से तालुक रखता है ये वो खानदान है जो अपनी चूँच या पंजों के जरीए गौनसला बनाने में माहिर होते हैं टेलर वर्ड पत्तों की सलाई करने के लिए दागा गड़ों से या फिर फाइबर या रेशम के कीरों का दागा इस्तिमाल करते हैं टेलर बर्ड अपनी नोकिली चूँच के जरीये दागा तो पत्वों के दरम्यान में डालता है हिरान कुन बात ये है कि टेलर बर्ड पत्वों की सिलाई करने के बाद पत्वों की बाहिरती साइट पे गिरा लगाना भी जानता है टेलर बर्ड छोटा प्रिंदा है इसका उपड़ी हिस्सा ग्रीन या ग्रे रंग का होता है और निचली तरफ येलो वाइट रंग का होता है टेलर बर्ड के छोटे छोटे पढ़ होते हैं एक छोटी सी दुम होती है लेकिन काफी मजबूत टांगें और लंबी चूँज होती है यही वो चूँज है जो इसे सलाई का काम करने में बड़ी मदद फराहम करती है टेलर बर्ड को अपनी चूँज से अपना गौंसला त्यार करने की खास सलाहियत की वज़ा से दरजी परिंदा का नाम दिया गया है पत्तों के किनारों को एक दूसरे के साथ मिला कर मक्रियों के जालों का इस्तमाल करता है और फाइबर या दागे का भी इस्तमाल करता है इसके बाद पत्तों के अंदर अपना नरम गौंसला भी बनाता है पत्तों की सलाई करना और इसके अंदर गोंसला बनाने के पीछे भी कई राज चुपे हैं जिसको बनाने की चंद वजुहात हैं जिसकी पहली वज़ा ये है कि दुश्मन पृंदों के दूर से देखने पर भी इसका गोंसला पत्तों के अंदर होने की वज़ा से नजर नहीं आता। मादा टेलर बर्ड अपनी चूंज और दागे की मदद से पत्तों का गोंसला बनाती है और पत्तों के अंदर नरंद गोंसला प्यार करती है अगर इस प्रिंदे को इंजीनियर बर्ड कहा जाए तो कुछ गलत ना होगा मादा टेलर बर्ड इन पत्तों के अंदर गोंसले में अंडे देती है जिनकी तादा 3-5 तक हो सकती है और फिर इन गोंसलों में अंडों से बच्चे निकलने तक क्याम पजीर रहती है टेलर बर्ड जिसमें फीमेल पत्तों की सलाई से लेकर गौंसला बनाने और फिर अंडों से बच्चे निकलने और फिर इन बच्चों के बड़े होने तक जब तक वो उड़ना सकें और अपनी खुराक और कीरे मकोरे खाने के काबिल ना हूँ इस गौंसले में गुजर बसर कर सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा शुक्रिया